Hello everyone, welcome to my channel. आज हम digital electronics का chapter three logic families and IC specifications में CMOS NAND गेट के बारे में देखेंगे। इसके पहले हमने CMOS क्या है, CMOS इन्वर्टर किस तरह से वर्क करता है, इसकी जानकारी ली थी। इसमें हम CMOS NAND क्या होता है, उसका कंस्ट्रक्शन कैसा है, वर्किंग क्या है, वो देखेंगे। CMOS NAND CMOS NAND जो है उसका बेसिक कंस्ट्रक्शन इस तरह से होता है। यहाँ पे हमने PMOS और NMOS दोनों टाइप्स के mosfet का यूज किया है और पूरा कंस्ट्रक्शन किया है। यहाँ पे ये जो Q1 और Q2 है वो हमारे PMOS है और PMOS कब ऑन होते हैं, उसकी बेसिक कंडीशन क्या है, जब हम उसे लॉजिक जीरो अप्लाई करते हैं। उसी तरह से Q3 और Q4 जो है वो NMOS सर्किट्स है और वो जब लॉजिक हम हाई अप्लाई करते हैं, लॉजिक वन अप्लाई करते हैं, तभी ऑन होते हैं, वर्किंग कंडीशन में होते हैं। अब यहाँ पे हमने दो इनपुट्स दिए हैं, ए और बी, यानी कि फोर कंडीशंस आएंगी। तो अब हम चारों कंडीशंस के लिए उसका ट्रुथ टेबल यानी कि उसकी जो वर्किंग है वो टेबल के जरिए देखेंगे। अब यहाँ पे हमने टेबल इस तरह से क्रिएट किया है। ए और बी दो इनपुट्स है, चार हमारे mosfets है, Q1, Q2, Q3, Q4 और यहाँ पे हम आउटपुट देखेंगे हर एक कंडीशन के लिए। बेसिकली चार कंडीशंस आएंगी क्योंकि हमने दो इनपुट्स दिए हैं, 0 0, 0 1, 1 0 और 1 1। सबसे पहले हम 0 0 के लिए देखेंगे। ए को भी हमने 0 दिया है, बी को भी 0 दिया है। उसी तरह से यहाँ पे भी ए और बी को हमने 0 इनपुट दिया है। अब PMOS कब ऑन होता है, जब हम उसे लॉजिक 0 अप्लाई कर रहे हैं, यानी कि इस सर्किट में ये जो ऊपर वाला पार्ट है वो ऑन रहेगा 0 0 के कंडीशन के लिए और ये जो नीचे वाला पार्ट है वो ओपन सर्क्यूटेड होगा यानी कि ऑफ रहेगा। तो जब भी हम A और B को 0 दे रहे हैं हमें इस ऊपर वाले पार्ट से आउटपुट मिलेगा, यानी कि जो भी VDD को इनपुट है वो हमें यहाँ पे आउटपुट में मिलेगा और ये नीचे वाला पूरा ओपन सर्क्यूटेड पार्ट रहेगा और इसीलिए यहाँ पे हमें कोई भी आउटपुट नहीं मिलेगा। तो जब भी A और B को 0 दिया गया है तब VDD का जो भी इनपुट है वो हमें आउटपुट में दिखेगा।
तो यहाँ पे हम किस तरह से लिखेंगे, Q1 और Q2 ऑन रहेंगे, Q3 और Q4 ऑफ रहेंगे और हमें आउटपुट में मिलेगा 1, क्योंकि यहाँ पे VDD का आउटपुट हमें मिल रहा है। तो इस तरह से 0 0 के कंडीशन के लिए ऊपर वाला पार्ट वर्किंग में रहेगा और आउटपुट में हमें 1 मिलेगा। अब नेक्स्ट है 0 और 1। A को हमने 0 दिया है, B को हमने 1 दिया है। यहाँ पे भी A को 0 दिया है, B को 1 दिया है। PMOS के लिए 0 के लिए वो ऑन रहेगा और NMOS में वो 1 के लिए ऑन रहेगा। अब यहाँ पे 0 दिया है A को, तो यहाँ पे ये जो Q1 है वो ऑन रहेगा। Q2 को हमने दिया है 1, यानी कि वो ऑफ रहेगा। Q3 जो है वो A है, A को हमने 0 दिया है, यानी कि यहाँ पे ये Q3 भी ऑफ रहेगा और B को हमने 1 दिया है, यानी कि Q4 यहाँ पे ऑन रहेगा। तो इस तरह से Q1 और Q4 ये दोनों यहाँ पे ऑन रहेंगे, Q2 और Q3 ऑफ रहेंगे। अब यहाँ पे देखो ये ऑन है और ये ऑन है, बट यहाँ पे ये ऑफ है दोनों, यानी कि ये ओपन सर्किट है। तो यहाँ से जो भी ये कनेक्शन है इस इनपुट को इस आउटपुट को यहाँ पे, ये तो ओपन सर्किट है, इसीलिए ये कनेक्शन यहाँ पे ब्रेक हो जाएगा। तो ये नीचे वाला पार्ट यहाँ पे वर्क नहीं करेगा। अब यहाँ पे ये VDD से V आउटपुट तक का रास्ता ये ऑन है, यानी कि यहाँ से ये पूरा सर्किट कंप्लीट हो रहा है। बट ये जो B है, Q2 है, ये ऑफ है, तो यहाँ पे ओपन सर्किट है, कुछ भी यहाँ से फ्लो नहीं होगा। बट ये A जो है ये तो क्लोज सर्किट है, Q1 जो है वो ऑन है, तो हमें यहाँ पे आउटपुट में फिर से आउटपुट 1 मिलेगा। तो इस तरह से दूसरी वाली जो कंडीशन है उसमें भी हमें आउटपुट 1 मिल रहा है। अब नेक्स्ट कंडीशन में हमने A को 1 दिया है और B को 0 दिया है। तो यहाँ पे फिर से PMOS कब ऑन होता है, 0 के लिए, NMOS ऑन होता है 1 के लिए। तो यहाँ पे ये जो A है वो ऑफ रहेगा, B है वो ऑन रहेगा, Q3 जो A है यहाँ पे वो ऑन रहेगा क्योंकि ये NMOS है और यहाँ पे ये B ऑफ रहेगा। तो इस तरह से यहाँ पे Q1 और Q4 ऑफ है, Q2 और Q3 ऑन है। एग्जैक्टली अपोजिट कंडीशन हो गई। बट फिर भी यहाँ पे क्या होता है, अब ये यहाँ पे Q4 ऑफ है यानी कि ये ओपन सर्किट है, यहाँ पे Q3 जब भी ऑन है तब भी इसका जो सर्किट है वो यहाँ तक कंप्लीट नहीं हो रहा है, बट ये ऊपर वाले कंडीशन में A जो है वो ऑफ है, यानी कि ये ओपन सर्किट है, पाथ कंप्लीट नहीं हो रहा, बट B है वो ऑन है, तो ये Q2 जो है इसका पाथ यहाँ पे कंप्लीट हो रहा है और आउटपुट में हमें वन आउटपुट मिलने वाला है। तो इस तरह से वन और ज़ीरो के कंडीशन के लिए भी हमें आउटपुट में वन आउटपुट मिलता है। अब नेक्स्ट है A और B को हमने वन और वन इनपुट दिया है, तो यहाँ पे PMOS जो है वो ऑफ रहेंगे क्योंकि PMOS कब ऑन होते हैं, जब हमने इनपुट में उन्हें जीरो दिया है। तो यहाँ पे ये जो ऊपर वाला सर्किट है वो ऑफ हो जाएगा और ये नीचे वाला पूरा सर्किट अब वर्किंग में आ गया है क्योंकि NMOS ऑन होते हैं जब हम उन्हें वन देते हैं इनपुट में। तो इस तरह से यहाँ पे Q1 और Q2 ऑफ रहेंगे, Q3 और Q4 ऑन रहेंगे। तो ये नीचे वाला जो रेफरेंस है, जो हमारा ग्राउंड है, वो अब हमें आउटपुट में मिलेगा क्योंकि ये पूरा सर्किट यहाँ पे कंप्लीट हो रहा है और ये ऊपर वाला पार्ट ओपन सर्किटेड है। तो इस तरह से अब हमें आउटपुट में मिलने वाला है जीरो। तो यहाँ पे इस सर्किट में हमें जो आउटपुट मिल रहा है वन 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 जीरो चारों कंडीशंस के लिए, वो एग्जैक्टली इक्वल है हमारे NAND गेट के साथ। NAND गेट का वर्किंग भी इसी तरह से होता है। तो यहाँ पे हमने PMOS और NMOS दोनों टाइप्स के mosfet को यूज करके NAND गेट का सर्किट बनाया है, जिसे हम CMOS NAND गेट कहते हैं। अगर आपको इसमें कुछ भी डाउट्स या क्वेरीज है तो आप comment section में पूछ सकते हैं। वीडियो आपको कैसे लगा वो भी आप ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। Thank you.